साथियों, आखे हमारे शरीर का सबसे नाजुक अंग, हमारे पलक के बाल भी आख में चला जाए एक भी, तो भी हम परेशान हो जाते हैं, छोटे से छोटा बालू का कड़ भी आख में चला जाए, वो भी हमें इरिटेट कर देता है, और आखों से संबंदित रोख जो कि यह हो सकता है ड्राइ आई या आई फ्लोटर्स आखों के आगे पतंगे आना, केटरेक्ट या ग्लुकोमा जिसे हम कहते हैं काला मूतिया या सफेद मूतिया, इसके अलावा नाइट ब्लाइडनेस, कलर ब्लाइडनेस या दरश्टी दोश, दूर का साफना दिखना या पास आई से घर पर रहकर ही ओल आई डिस ओर्डर से चुटकारा पास सकते हैं इन सिक्ट अकुपेंचर के पॉइंट से आये बढ़ते हैं वेडियो की तरफ अविसार से समझते हैं उन खास अकुपेंचर पॉइंट्स को नमस्कार साथियों मैं हूँ आपके अपनी डॉक्टर डॉक्टर रिचावाश ने संबफ नेचो किर होस्पिटल लखनाओ से स्वागत करती हूँ आप सभी का घर बैठे चिकेस्ता कारिक्टर में साथियों सिक्रट अक्यूपेशर अक्यूपेंचर में बहुत अच्छा ट अपर ही बहुत ही कम खर्चे में ठीक कर सकते हैं यही तो जादू है सिक्रट अक्यूपंच और अक्यूपेशर का कि आये समझते हैं वो पॉइंट कहां पर है आएंगे पैर में डॉर्सल साइट नहीं आएंगे पैर के तलवे में सोल में और देखिए साथियों जो हमारे यह फर्स्ट मेटा टार्सल बोन है याने कि जो बिग टो है इसके नीचे है हमारी फर्स्ट मेटा टार्सल बोन और जो यह सेकेंड नंबर के टो है यह हमारी है सेकेंड मेटा टार्सल बोन इन दोनों बोन के बीच में जो ग्रूव है इन ग्रूव में है यह चार के चार पॉइंट्स नाम है इनका फ्लावर बोन टू फ्लावर बोन टू यह चार पॉ पड़ी है तो वह जानते होंगे कि लीवर का संबंध है और आई डिस ओडर से यानि यादि हम रूट कॉस की बात करते हैं आखों का संबंध यानि कि जितनी भी बिमारिया है आखों से रेलेटिड उनको यदि ठीक करना हो तो उसका डेपार्टमेंट है लीवर के पास में क्य लीवर 14 से फिर जो इंटर्नल ब्रांच है वो आईस को चूते हुए गवर्निंग वसल 20 पे राकर खतम होती है आईस का संबंध है और बड़े मज़े की बात जो जानते होंगे टीसीयम के पॉइंट को तो यह देखिए यह है लीवर 2 और यह है लीवर 3 अब हम पैरों में ब हमारा यह थर्ड नंबर का पॉइंट है यह आ रहा है लीवर 3 पर यानि कि छुपा हुआ हमने का लीवर रेस्पॉंसिबल है लेकिन जो यह पॉइंट्स छुपे हुए सिक्रट अके पंचर के फ्लावर बॉन्टू यह सारे के यह 4 के 4 पॉइंट्स कारकर है और क्यासे ठीक करना है तो हमें जरूत होगी साथियों पेपर टेप की और क्लस्टर मैगनेट की हमें पेपर टेप में इस तरीके से क्योंकि पॉइंट्स हमारे 4 हैं तो इस तरीके से चार cluster magnet को लगा लेना है लाइन से और जो हमारी ये points से flower bone 2K इन सब के ऊपर हम इस तरीके से cluster magnet को लगा देंगे तो ये हमारा treatment हो जाएगा इस तरीके से आप लगा देंगे line से cluster magnet को और ये all eye disorders में देखिए कितना कारगर है लिकिन पड़े मज़े की बात कि आपको bilateral जैसे कि हम TCM में दोनों तरफ इस्तेमाल करते थे left side भी और right side भी यहां किवल एक pair में ही लगाना काफी होगा यदि किवल right eye की problem है तो left pair के soul में यह points लगाएंगे लगेंगे दोनों pairओं में ही लगा दीचेगा और यदि आप कहेंगे कि आपको तो दोनों ही आखों में हो problem है तो क्या करेंगे तो एक दिन left leg में leg soul में और दूसरे दिन right soul में लगा सकते हैं आपको दोनों पैरों में पॉइंट्स को एक साथ नहीं लगाना है बस इस चीज़ का क्याल रखना है आपको भी आफ शेक्ता है इन मैगनेट्स की तो निगा डालिए नीचे एक वेबसाइट की लिंक है संभवकियो.com पूरी अक्यूप्रेशर किट अवलेबल है आप यहां स से मंगा सकते हैं और सिक्रोट अक्यूप्रेशर अक्यूपंचर तो बहुत ही सरल है साथियों इतना कारगर है कि कोई भी इसको असानी से सीख सकता है और यदि आपका भी मन है इस को सीखने का तो निगा डालिए स्क्रीन पर बहुत सारे कोर्स है जो हमने डिजाइन ही किये है कि हम घर बैठे आपको यह सारी चीज़े सिखा सके और देखिए सीक्रोट अक्यूपंचर का कोर्स आप इसको जॉइन कर सकते हैं और यह सारी की-सारी बारीकिया कि क्या है कारण कैसे चीज़े चीख होती है बहुत ही सरल से तरीके से आप सीख सकते हैं तो साथियों आज झाल